Hello friends, Kiran the knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं फिर से आपके लिए बहुत ही सुंदर और इजी पैटर्न लाई हूँ। फ्रेंड्स, जितना बुनने में इजी है, दिखने में उतना ही सुंदर है। तो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि अपना cardigan बना लीजिए। अगर आपको जालीदार cardigan बनाना हो, जैकेट बना लीजिए, Top पर डाल लीजिए, Shawl Stole Muffler बना लीजिए। फ्रेंड्स ये देखिए, ये इसकी राइट साइड है और इसकी रॉन्ग साइड भी बहुत सुंदर बन के आती है। ये देखिए, उल्टी साइड से भी ये बहुत सुंदर बन के आता है। तो ये रिवर्सिबल पैटर्न है, दोनों साइड से बहुत सुंदर इसका पैटर्न है। तो आप इसको किसी भी साइड से यूज़ कर सकते हैं। तो इसलिए आप इसका मफरल वगैरह भी बना सकते हैं। बहुत जल्दी जल्दी बनता है ये पैटर्न। मैंने ये पैटर्न दस नंबर की सिलाइयों पे बुना है। अगर आप जैसे बच्चे का स्वेटर बना रहे हो, cardigan बना रहे हो, तो दस पे बुनिएगा अपनी वूल के हिसाब से। ये बेबी वूल है। और अगर आप इसमें Shawl Stole बना रहे हैं तो इसमें नौ नंबर की सिलाइयाँ या आठ नंबर की सिलाइयाँ वूल के हिसाब से लगा सकते हैं। तो Shawl Stole में थोड़ा सॉफ्ट पैटर्न आना चाहिए, तभी अच्छी लगती है। तो इसलिए आप इसमें थोड़ी मोटी सिलाइयाँ यूज़ कीजिए। तो किसी भी प्रोजेक्ट पे इस्तेमाल कीजिए। देखिए दोनों तरफ से ये आपका पैटर्न बहुत सुंदर है। तो चलिए फ्रेंड्स, इजी सा ये पैटर्न है, मैं आपको बता देती हूँ कैसे बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए लिए है मैंने ये चौबीस फंदे। ये जो पैटर्न है इसको आप इवन नंबर पे चला सकते हैं। इवन नंबर के फंदे डाल लीजिए। इवन नंबर वो होता है जो आप दो से डिवाइड इजीली कर सकते हैं, दो से डिवाइड हो जाता है, तो इवन के नंबर के फंदे आप इसमें डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मैंने इसमें आठ सिलाइयाँ डाली हैं, आठ सिलाइयों का ही ये पैटर्न है। तो मैं इसमें ही आपको आठ सिलाइयाँ और बना के बताऊंगी जिसके जिससे कि आपको पैटर्न क्लियर हो जाएगा। तो जैसे आप स्टार्टिंग से यहाँ से फंदे डालने के बाद आप शुरू करेंगे तो वही मैं आपको बना के दिखाऊंगी। और फ्रेंड्स, आप इसको आफ्टर बॉर्डर भी बना सकते हैं। अगर आपको cardigan जैकेट वगैरह पे डालना हो तो भी आप ऐसे ही शुरू करेंगे। बॉर्डर बनाने के बाद राइट साइड से इसको स्टार्ट करेंगे। तो right side row number one, इसमें बहुत सारी सिलाइयाँ जो हैं आपकी सीधी सीधी आएंगी। बहुत इजी डिज़ाइन है ये देखिए। जब आप सीधी साइड से शुरू करेंगे, ये राइट साइड है, तो आप इसमें सारी की सारी सिलाई पहली रो नंबर वन सारी सीधी बुन के कंप्लीट करेंगे। आप इसको किसी भी कलर पे डालिएगा, ब्लैक कलर पे भी ये अपनी पूरी लुक देगा। बच्चों के आप cardigan वगैरह पे भी इसमें डाल सकते हैं। जैसे नीचे नीचे डालिए, यानी कि आर्म होल तक डाल सकते हैं। उसके बाद आप प्लेन भी बुन सकते हैं। अगर चाहें तो सारा जालीदार भी बना सकते हैं, फ्रॉक वगैरह पे भी डाल सकते हैं। तो ये आप सारी सीधी सिलाई बुन के कंप्लीट कर लीजिए रो नंबर वन। देखिए रो नंबर वन मैंने सीधी बुन के कंप्लीट कर ली है। अब आते हैं सेकंड सिलाई पे, इसकी दूसरी सिलाई रॉन्ग साइड है ये, तो इसको भी आप दूसरी सिलाई को भी आप सीधा बुन के बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया, ये पैटर्न बहुत इजी है, सीधी सीधी सिलाइयाँ हैं इसमें और दिखने में बहुत सुंदर और स्मार्ट पैटर्न है ये। ये देखिए ऐसे सीधी बुनते हुए, जिनको सीधा उल्टा बुनना आता है वो इजीली इसको बुन लेंगे। ये देखिए ये सेकंड सिलाई भी सारी सीधी बुनते हुए कंप्लीट कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, रॉन्ग साइड की सिलाई मैंने उल्टी, ये रॉन्ग साइड के उल्टी साइड की सिलाई मैंने ये बुन के कंप्लीट कर ली है। सिलाई तो सीधी ही आएगी। अब आते हैं हम इसकी तीसरी सिलाई में। तीसरी सिलाई सीधी साइड राइट साइड, तो इसमें आपकी ये जाली बन के आएगी। तो देखिए कैसे करेंगे, इसमें ये सिलाई आपकी उल्टी आएगी, उल्टा बुनते हुए। देखिए उल्टा फंदा बुन लेंगे एक ऐसे, फिर हम करेंगे दो का एक उल्टा बुनते हुए। ये देखिए एक फंदा हमने बुन लिया, ये एस स्टिच रहेगा, आप इसको कैसे भी बुन सकते हैं। उसके बाद दो का एक कीजिए, फिर ऐसे सिलाई पर से धागा घुमाइए, दो का एक कीजिए। पूरी सिलाई देखिए आपको ऐसे करना है, इतने में ही देखिए आपका पैटर्न बहुत सुंदर आ जाएगा। सिलाई पर से धागा घुमाइए, दो का एक कीजिए, सिलाई पर से धागा घुमाइए, दो का एक कीजिए, सिलाई पर से धागा ऐसे घुमाएंगे, दो का एक। देखिए जैसे मैंने बोला था कि सीधी और उल्टे जिनको फंदे बुनने आते हैं वो इजीली इसको बुन लेंगे। देखिए और बहुत जल्दी जल्दी बनता है, आप देख रहे हैं इसको फटाफट ये बन जाएगा। आपका कोई भी प्रोजेक्ट होगा उसमें बिल्कुल भी देर नहीं लगेगी। तो यहाँ पे आप धागा घुमाते जाइए सिलाई पर से और दो का एक करते जाइए, धागा घुमाते जाइए, दो का एक करते जाइए। तो यहाँ पे आप देखिए कि हमने स्टार्टिंग में क्या किया था, एक फंदा बुन बुन लिया था, उसके बाद दो का एक किया था। तो यहाँ पे लास्ट हमारा यहाँ धागा घुमाते हुए एक फंदा बुनते हुए होएगा, क्योंकि अगर हम यहाँ पे ये धागा नहीं घुमाएंगे, फंदा नहीं बढ़ाएंगे तो हमारा पैटर्न जो है वो ख़राब होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से पहले हमने दो का एक किया है। तो इसी के साथ फ्रेंड्स इसकी तीसरी सिलाई जो है ख़त्म होती है सीधी साइड की। अब आते हैं इसकी उल्टी साइड में। तो उल्टी साइड में क्या कीजिएगा, फिर से आपकी सीधी सिलाई आ जाएगी। तो सीधा सीधा ये है कि आप उल्टी साइड की इसकी सारी सिलाइयाँ जो हैं वो सीधी बुनते हुए आएंगी। उल्टी साइड में आपको इसमें कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ सीधी सीधी सिलाइयाँ बुननी है। तो सीधी साइड में भी बहुत सारी सिलाइयाँ इसकी सीधी ही हैं। तो यहाँ पे ये देखिए, ये मैं बुन के चौथी सिलाई कंप्लीट करती हूँ उल्टी साइड की, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, रॉन्ग साइड की सिलाई जो है मैंने सीधी बुनते हुए कंप्लीट कर ली है चौथी। अब आते हैं इसकी सीधी साइड में। तो यहाँ थोड़ा फ़र्क आएगा पैटर्न में, बाकी वैसा ही डिज़ाइन है, आठ सिलाइयों का है। तो यहाँ पे फिर से हमारा शुरू होगा, यानी कि हम चार सिलाई हम डाल चुके हैं, पांचवी सिलाई डाल रहे हैं। तो पांचवी सिलाई जो है आपकी सीधी साइड की सारी सीधी बुनते हुए आएगी, यानी कि रो वन और टू रिपीट होगी आपकी फिर से एक बार। तो ये आप सारी की सारी ऐसे देखिए सीधे बुनते हुए कंप्लीट कीजिएगा। ये आपकी पांचवी सिलाई है सीधी साइड की। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें पांचवी सिलाई सीधे बुनते हुए कंप्लीट कर ली। अब आते हैं इसकी रॉन्ग साइड में। तो रॉन्ग साइड छठी सिलाई, ये भी आपको सारे सीधे बुनते हुए कंप्लीट करनी है। जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि रॉन्ग साइड की सारी सिलाइयाँ आपको ऐसे भी सीधी आनी है, तो ये और भी पैटर्न आपका इजी हो जाता है। अगर रॉन्ग साइड में आपका पैटर्न ना डलना हो, सीधी सिलाई ही डलनी हो या उल्टी ही डलनी हो, तो ये मैं सीधी बुनते हुए कंप्लीट करती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, रॉन्ग साइड की मैंने छठी सिलाई कंप्लीट कर ली है सीधे बुनते हुए। अब आते हैं इसकी सीधी साइड में। तो ये इसकी सातवीं सिलाई है। जैसे हमने तीसरी सिलाई में पैटर्न डाला था, अब इसका सातवीं सिलाई में फिर से पैटर्न आएगा। देखिए कैसे आप करेंगे। पहला फंदा आपका एस स्टिच है, आप कैसे भी बुनिए, मैं इसको उल्टा ही बुन रही हूँ क्योंकि उल्टी सिलाई है तो इसको उल्टा ही बुन लेना चाहिए। तो चलिए ये मैंने कर लिया है। तो तीसरी सिलाई में फ्रेंड्स आपने क्या किया था, एस स्टिच बुनने के बाद दो का एक किया था ऐसे। तो इस बार आपको ऐसे नहीं करना है, आपको पहले क्या करना है, धागा घुमाना है, फिर दो का एक करना है। तो अगर आप जो तीसरी सिलाई ही रिपीट करते जाएंगे तो आपका पैटर्न टेढ़ा चला जाएगा। तो आपको वो बचाने के लिए क्या करना है कि पहले तीसरी सिलाई में हमने एज के बाद दो का एक किया था, इस बार एज के बाद हम धागा घुमाएंगे, यार्न ओवर करेंगे, फिर उसके बाद दो का एक करेंगे और वैसे ही करते जाएंगे, धागा घुमाएंगे, दो का एक करते जाएंगे। देखिए कितना इजी पैटर्न है, सिर्फ आपको यही देखना है कि आपको स्टार्टिंग कैसे करनी है। ये देखिए ऐसे ईजीएस्ट डिज़ाइन, जो बिगिनर लेवल के लोग हैं वो इजीली आप अपने स्वेटर पे डाल सकेंगे और आपका स्वेटर बहुत सुंदर बन के आएगा और आपको कोई बोल ही नहीं पाएगा कि ये बिगिनर लेवल के किसी ने बनाया है। देखिए ऐसे दो का एक करते जाइए और धागा घुमाते जाइए, ऐसे दो का एक, धागा घुमाया, फिर से दो का एक। अब यहाँ पे भी आप ध्यान रखेंगे कि यहाँ पे आपने स्टार्टिंग में ही फंदा बढ़ा लिया है। ये देखिए आपने धागा घुमाया तो आपका स्टार्टिंग में ही फंदा बढ़ गया। अब यहाँ पे आपको धागा घुमाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपका दो का एक यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ पे स्टार्टिंग में फंदा बढ़ चुका है। दो का एक करने के बाद आप एस स्टिच बुन देंगे ऐसे ही, जैसे आप अपने हिसाब से बुन लीजिए, उल्टा बुनना हो तो उल्टा बुन लीजिए।
तो ये आपकी सातवीं सिलाई फ्रेंड्स इसमें कंप्लीट होती है। तो आपका पैटर्न जो है वो तीसरी और सातवीं सिलाई में आ रहा है। बाकी आपकी सारी सिलाइयाँ सीधी सीधी हैं, यानी कि आठ में से छः सिलाइयाँ आपकी सीधी सीधी हैं। तो दो सिलाइयों में आपका पैटर्न है। तो आप देख सकते हैं कितना इजी डिज़ाइन है। तो आपकी आठवीं सिलाई है ये लास्ट रॉन्ग साइड की। तो इसको आप क्या करेंगे, सारी की सारी को सीधी बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। मैं अपने बिगनर लेवल के लोगों के लिए बहुत ही सुंदर और इजी से पैटर्न लाती हूँ, ताकि वो भी अपने स्वेटरों में बहुत सुंदर सुंदर डिज़ाइन डाल सके अपने बच्चों के, अपने आप अपना cardigan भी पूरा बनाएंगे इसका। अगर आपको जालीदार पैटर्न पसंद है तो बहुत सुंदर बन के आएगा। तो अगर आपको ना भी ये पूरा जालीदार बनाना हो तो आप छः इंच जैसे बना सकते हैं, छः या सात इंच आप नीचे नीचे का ये जालीदार बना लीजिए, ऊपर चाहे आप प्लेन बना लीजिए, फिर भी बहुत सुंदर आएगा। तो ये मैं रो कंप्लीट करती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, आपकी इसमें आठ सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं, तो आपका पैटर्न बन के आ गया है। तो आपको क्या करना है, रो नंबर वन यहाँ से मैंने आपको बुनना सिखाया है। रो नंबर वन से लेके रो नंबर एट तक आपको बार बार आठ सिलाइयाँ आगे डालते जाना है, तो आपका ऐसा ऐसा पैटर्न आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि सोलह सिलाइयों में फ्रेंड्स आपका पैटर्न कितना बड़ा बन गया है। ये देखिए, बहुत जल्दी जल्दी बनेगा ये। तो अब आप भी बनाइए अपने किसी भी प्रोजेक्ट पे, और please subscribe, like and share. Thank you.